हेलो दोस्तों, नमस्कार, स्वागत है आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल में। दोस्तों आज है 23 नवंबर और आज आपका दिल्ली पुलिस कांस्टेबल का फ़र्स्ट शिफ्ट का पेपर समाप्त हो चुका है। फ़र्स्ट शिफ्ट के पेपर में पूछे गए 100% जो रियल प्रश्न ही पूछे गए थे वही क्वेश्चन डिस्कस करेंगे अपने, तो पूरा वीडियो लास्ट तक देखिए। और जिनका भी आगे दिल्ली पुलिस कांस्टेबल का एग्जाम है वो सारे जने पूरा वीडियो एंड तक देखा कीजिए, क्योंकि बहुत सारे क्वेश्चन आपके रिपीट हो रहे हैं। हर शिफ्ट में पाँच से छः क्वेश्चन हूबहू पीछे वाले शिफ्टों से रिपीट होते हैं, इसलिए वीडियो एंड तक देखा कीजिए, आपको बहुत फायदा होगा। और जितने भी प्यारे दोस्त वीडियो को देख रहे हो सभी से रिक्वेस्ट करूंगा कि वीडियो को शुरू करने से पहले सारे के सारे जने एक बार लाइक बटन को दबाइएगा, तो एक साथ लाइक कर दीजिए और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा दोस्तों तक पहुंचाने के लिए शेयर ज़रूर कीजिएगा सभी दोस्तों के साथ में। अगर आपने इस चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो फटाफट से सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन की घंटी को ऑन कर लो, अगर आप दिल्ली पुलिस कांस्टेबल का हर शिफ्ट का ऐसे ही एनालिसिस देखना चाहते हैं तो। स्टार्ट करते हैं पहले क्वेश्चन से। पहला क्वेश्चन आपसे पूछा गया था दोस्तों, गांधी जी का जो सत्याग्रह आंदोलन था इसका दोस्तों नामकरण किसने किया था? तो इसका नामकरण किया था मगन लाल जी ने। तो राइट आंसर हो जाएगा मगन लाल। ऑप्शन में इनका नाम दिया था मगन लाल, आपको करेक्ट करना था। अगला क्वेश्चन पूछा गया था करंट अफेयर से कि वर्ष 2021 तक भारत में कुल जिलों की संख्या आपसे पूछी गई थी कितनी थी। 2021 तक ये डाटा आपको बताना था। 2021 तक भारत में कुल जिलों की संख्या थी 718, तो राइट आंसर हो जाएगा 718। तो ये ऑप्शन में दिया था, आपको करेक्ट करना था। अगर वर्तमान में बात करें 2023 तक वर्तमान में भारत में कुल जिलों की संख्या है सात सौ संतानवे, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया था, रिपीटेड सवाल है, पहले रिपीट हो चुका है इस एग्जाम में। खेलो इंडिया यूथ गेम्स 2023 का आयोजन कहां पे हुआ था? खेलो इंडिया यूथ गेम्स 2023 का आयोजन हुआ था मध्य प्रदेश में। तो ऑप्शन में मध्य प्रदेश मेंशन हुआ था, आपको बस करेक्ट करके आना था। अगला क्वेश्चन पूछा गया था आपसे, ये वाला भी रिपीट हो चुका है इस एग्जाम में, लगभग हर दिन ये क्वेश्चन आपको रिपीट देखने को मिलता है। कितने वर्ष से कितने वर्ष तक के बच्चों को पढ़ाना जो है वो अधिकार माता-पिता का कर्तव्य होता है। ये है 6 से 14 वर्ष के जो बच्चे हैं उनको पढ़ाने का जो अधिकार है वो माता-पिता का कर्तव्य है। तो 6 से 14 वर्ष आपका यहाँ पे करेक्ट होगा। और ये दोस्तों 86 जो अमेंडमेंट किया गया था 2002 के अंदर, उसमें ये जो है 6 से 14 वर्ष के सभी बच्चों को निःशुल्क शिक्षा अनिवार्य की जाए, ये 86 अमेंडमेंट 2002 में हुआ था और ये 11वां मौलिक कर्तव्य है हमारे संविधान का, ठीक है। अगला क्वेश्चन पूछा गया था, कोई व्यक्ति अपराध करके स्वयं अपने खिलाफ गवाही नहीं दे सकता, यह किस अनुच्छेद में बताया गया है? कोई भी व्यक्ति अपराध करके स्वयं उस अपराध के लिए अपने खिलाफ जो है वो गवाही नहीं देगा, ये हमें मेंशन किया गया है आर्टिकल 20 का जो पार्ट नंबर 3 है उसमें, यानी कि अनुच्छेद 20 का भाग 3 में ये बताया गया है। तो ये ऑप्शन में दिया था, आपको करेक्ट करके आना था। अगला क्वेश्चन पूछा गया था, कि पूरा पाषाण जो काल है उसको कितने भागों में विभाजित किया गया। दोस्तों पूरा पाषाण काल को टोटल तीन भागों में विभाजित किया गया है, तो तीन इस क्वेश्चन का राइट आंसर है। देख लेते हैं एक बार, 1970 में लारटेट ने पूरा पाषाण काल को तीन भागों में विभाजित किया। पहला भाग है पूर्व पाषाण काल, दूसरा भाग है मध्य पाषाण काल, तीसरा भाग है उत्तर पाषाण काल। तो पूर्व, मध्य, उत्तर, ये तीन टोटल भागों में पूरा पाषाण काल को विभाजित किया गया। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया था, जो लोहड़ी त्योहार है वो किस राज्य में मनाया जाता है। प्रमुख जो है ये लोहड़ी का त्यौहार ये पंजाब का है, ऑप्शन में पंजाब ही दिया था तो करेक्ट हो जाएगा पंजाब। वैसे आपको बता दूं जो लोहड़ी का त्यौहार है ना ये दोस्तों हरियाणा और राजस्थान में भी मनाया जाता है, पर मुख्य रूप से ये जो त्यौहार है वो पंजाब का है, इसलिए पंजाब हमारा राइट आंसर हो जाता। अगला क्वेश्चन आया था, नूर जहां की जो उपाधि है वो किसे दी गई थी। नूर जहां की दोस्तों जो उपाधि है ना ये मेहरू निसा को दी गई थी, तो करेक्ट आंसर हो जाएगा मेहरू निसा। ऑप्शन में मेहरू निसा ही दिया था, आपको करेक्ट करना था, और ये उपाधि जहांगीर के द्वारा दी गई थी। अगला क्वेश्चन पूछा गया था कि भारतीय संविधान का अनुच्छेद जो 20 है इसका संबंध किससे है। आर्टिकल 20 जो है वो किससे रिलेट करता है, तो ये अपराधों के लिए सजा के संबंध में संरक्षण प्राप्त करने से संबंधित है अनुच्छेद 20। तो बिल्कुल यही ऑप्शन में था, तो आपको ये वाला ऑप्शन जो है वो करेक्ट करना था। वीडियो में आगे बढ़े उससे पहले जितने भी दोस्त वीडियो को यहाँ तक देख चुके हो और आपने अभी भी लाइक नहीं किया है तो आपके लिए इतना मेहनत कर रहे हैं तो आपका एक फ़र्ज़ बनता है कि आप ज़रूर इस वर्क को अप्रिसिएट करें। तो सारे के सारे जने एक बार वीडियो पॉज करके लाइक बटन को दबाएंगे, सभी लाइक कीजिए एक साथ। नेक्स्ट टाइम और अच्छा वीडियो लेकर आऊँगा, इसलिए सभी लाइक करेंगे। और जितना हो सके वीडियो को अपने दोस्तों तक पहुंचाने के लिए शेयर तो आपको करना बनता है, ठीक है, तो शेयर भी कीजिएगा। और अगर आप चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन दबा देते हैं तो इससे हमारी बहुत हेल्प होती है। आपके लिए बिल्कुल फ्री है, सब्सक्राइब और नोटिफिकेशन दबाना आपके लिए बिल्कुल फ्री है, पर इससे हमारा बहुत हेल्प होता है, इसलिए आप ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा। अगला क्वेश्चन करते हैं, तंजावुर मंदिर का निर्माण किसने करवाया था ये पूछा गया था। तो ये करवाया था चोल सम्राट राजराज प्रथम ने। तो राजराज प्रथम ऑप्शन में था, वो आपका करेक्ट आंसर होगा। और इसका जो निर्माण है वो ग्रेनाइट पत्थर का उपयोग करके किया गया था। ये वाला क्वेश्चन भी पूछा जा सकता है आगे। एक क्वेश्चन आया था, तुमकुर खनन क्षेत्र किस राज्य में है। जो तुमकुर खनन क्षेत्र है ना ये दोस्तों कर्नाटक राज्य में पड़ता है, तो कर्नाटक ऑप्शन में दिया था आज वाले में, तो कर्नाटक आपका राइट आंसर हो जाएगा इस क्वेश्चन का। अगला क्वेश्चन पूछा गया था, गोपाल प्रसाद जो दुबे है इनका संबंध किस नृत्य से है। गोपाल प्रसाद दुबे जी का संबंध है छऊ नृत्य से, तो छऊ नृत्य ऑप्शन में था, वो आपको राइट करके आना था। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे देखते हैं कि क्या पूछा गया। Next question repeated, train to Pakistan पुस्तक जो है वो किसने लिखा था। तो ट्रेन टू पाकिस्तान जो पुस्तक है ये खुशवंत सिंह जी की एक प्रसिद्ध पुस्तकों में से एक है, तो खुशवंत सिंह इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाता। एक और यहाँ पे पूछा गया था The good the good the bad and the ridiculous जो पुस्तक है, इसके लेखक भी पूछे गए थे। तो इस पुस्तक के लेखक खुशवंत सिंह हैं और हुमरा कुरैशी दोनों हैं। तो बताइएगा इन दोनों में से कौन सा वाला ऑप्शन में दिया था या फिर दोनों दिए थे, तो वो भी एक बार कंफर्म कर दीजिएगा, ठीक है। अगला क्वेश्चन यहाँ पे पूछा गया था, हिंदुस्तान सोशलिस्ट रिपब्लिकन एसोसिएशन की स्थापना कब हुई थी? ये हुई थी उन्नीस सौ अठासी, 1928 में। और यहाँ पे 1988 बोल दिया मैंने, सॉरी 1928 में, ठीक है। तो 1928 क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा। प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन ही बन रहे हैं लगभग। एक क्वेश्चन आया था कि गिरफ्तार किए गए आरोपी को कितने घंटे के भीतर न्यायालय में पेश किया जाता है? कोई भी आरोपी को गिरफ्तार करने के बाद 24 घंटे के अंदर अंदर उसे न्यायालय में पेश करना अनिवार्य है। तो 24 घंटा आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा इस क्वेश्चन का। अगला क्वेश्चन आया था कि इनमें से कौन एक तबला वादक नहीं है। अब यहाँ पे ये तो बिल्कुल ऑप्शन के अकॉर्डिंग ही आंसर हो सकता है, तो जिनको भी ऑप्शन पता है एक बार कमेंट कर देंगे। तो यहाँ पे तीन तबला वादक के नाम दिए थे, एक नहीं था, वही आपको करेक्ट करके आना था, तो ऑप्शन के हिसाब से ही होगा आंसर। एक आया था कि मुगलों का मातृत्व किस वंश का था। मुगलों का मातृत्व अगर चेंगिज खान ऑप्शन में था तो मेरे अकॉर्डिंग ये आंसर सही है। अगर चेंगिज खान नहीं होगा ऑप्शन में तो तैमूर आपको ऑप्शन में देखने को मिलेगा। बताइएगा चेंगिज या फिर तैमूर दोनों में से कौन सा ऑप्शन में दिया था। एक आया था भारतीय अर्थव्यवस्था में आरबीआई की भागीदारी है या नहीं, तो बिल्कुल है, तो यहाँ पे होगी, ठीक है। एक आया था यूपी बिहार में सबसे अधिक प्रदूषण किसके कारण फैलता है। अब देखिए इसके तो बहुत सारे कारण हैं। प्रमुख जो कारण होता है किसी भी शहर या राज्य में प्रदूषण का, वो होता है जल, जलवायु परिस्थितियों का कारण। तो मेरे अकॉर्डिंग ये आंसर सही होगा, बाकी ऑप्शन के हिसाब से इसको टैकल कर सकते हैं अपने, तो ऑप्शन बताइएगा। एक यहाँ पे ओडीआई 2021 में सबसे ज़्यादा रन बनाने वाले खिलाड़ी पूछा था शायद, या फिर कप्तान कौन थे जिसके सर्वाधिक रन है 2021 तक ओडीआई में। तो ये वाला क्वेश्चन भी एग्जैक्ट जिनको याद है एक बार कमेंट करेंगे। इतने क्वेश्चन मिले हैं, जिनको और क्वेश्चन याद है कमेंट कर लीजिएगा, पीडीएफ में ऐड कर लूंगा, पीडीएफ टेलीग्राम पे मिलेगा। जय हिंद जय भारत। सेकंड शिफ्ट में जिनका एग्जाम है उसका एनालिसिस करके आपको आपके लिए लेके आऊँगा। और वीडियो को एंड करने से पहले एक बार लाइक शेयर सब्सक्राइब करके जाइएगा, ठीक है।